So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आपके वीवो के फ़ोन में जब आप प्ले स्टोर से फेसबुक को इंस्टॉल करते हैं बट आपको वहाँ पे शो होता है कांट install Facebook and आपका फेसबुक इंस्टॉल नहीं होता है, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपने वीवो के फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना होगा, ठीक है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद जो है आपको क्लिक करना है ऐप्स पे। सो यहाँ पे हम ऐप्स पे क्लिक करेंगे, सी आल पे क्लिक करना होगा, सर्च बार के आइकॉन पे क्लिक करें एंड यहाँ पे आपको प्ले सर्च करना है, तो आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, Google Play services and Google Play Store, ठीक है। इन दोनों पे आपको क्लिक करना होगा एंड आपको इनके स्टोरेज पे जाके सिंपल आपको इनका डाटा क्लीन करना है, क्लियर कैसे करना है, ठीक है। ये आपका गूगल प्ले सर्विसेज हो गया। देन आपको अगेन थ्री डॉट पे क्लिक करना है, सो सिस्टम ऐप्स पे क्लिक करना है, फिर से आपको सर्च बार पे क्लिक करके यहाँ पे आपको सर्च करना होगा डाउनलोड। तो यहाँ पे आपको मिलेगा डाउनलोड मैनेजर, सिंपल आप इस पर क्लिक करें। देन आप इसके स्टोरेज पे क्लिक करके सिंपल आप इसका भी डाटा क्लीन करें, ठीक है। अगेन मैं आपको रिपीट करूँगा, Google Play services, Google Play Store and download manager, इन तीनों का ही आपको डाटा क्लीन करना है। देन आपको अपने स्मार्टफोन को रीस्टार्ट करना है। अब आप लोग फेसबुक को इंस्टॉल करने का ट्राई करेंगे, आपको पहले जो प्रॉब्लम आ रही थी वो प्रॉब्लम अब देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। सो टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.